स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में और आज की हम अपनी ट्वेंटी वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। अब तक हमने हर वीडियो के अंदर पाँच पाँच Vocab देखे हैं, यानी 19 वीडियो हो चुके हैं, यानी 95 वर्ड्स हम कर चुके हैं। 95 वर्ड्स हम कर चुके हैं और आज की इस वीडियो को मिला के टोटल 100 वर्ड्स हो जाएंगे क्योंकि हर वीडियो में पाँच पाँच वर्ड्स चल रहे हैं। और हम Vocab को कर कैसे रहे हैं, विद Trick या कहूँ विद की के साथ, ताकि शब्द जो है या Vocab जो है वो हमें याद रहने में आसानी हो। ओके, बिना टाइम गंवाए हम आज का जो अपना पहला वर्ड है वो स्टार्ट कर लेते हैं। जो पहला वर्ड है वो है अब्सटेन। अब्सटेन, क्लियर, ये आधा है अब्सटेन। अब्सटेन का मतलब होता है दूर रहना और इस वर्ड को हम याद करेंगे अब, अब ट्रेन, अब ट्रेन से, क्योंकि अब्सटेन की कहीं ना कहीं जो प्रोनाउंसिएशन है अब ट्रेन या अब्सटेन एक जैसी ही लग रही है। ओके, अब्सटेन का मतलब होता है दूर रहना, परहेज करना और हमने इसको याद करना है अब ट्रेन से। एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझ लेते हैं। अब ट्रेन से, अब ट्रेन से दूर हो जाओ, अब ट्रेन से दूर हो जाओ, क्योंकि, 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 क्योंकि ऐसी, क्योंकि ऐसी लिखा जाता होगा, <laughs> मुझे अगर गलती होगी क्योंकि हिंदी में बहुत ज़्यादा हाथ टफ है, मतलब क्योंकि ये अब चलने वाली है, क्योंकि ये अब चलने वाली है। क्लियर? ओके, यहाँ पर आप देखेंगे कि अब ट्रेन से यहाँ पर की आ गई और दूर हो जाना या दूर हटना, यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। क्लियर हो गया। तो पहला जो वर्ड था हमारे सामने वो था अब्सटेन। अब्सटेन का मतलब होता है दूर रहना और हमने इसको याद किया है अब ट्रेन से। ओके, फर्स्ट वर्ड के बाद जो हमारा सेकंड जो वर्ड है वो है रिप्लीट। रिप्लीट, ओके, इसका जो मतलब है वो है भरा हुआ परिपूर्ण। रिप्लीट जिसका मतलब है भरा हुआ परिपूर्ण और हम इसको याद करेंगे री। री का मतलब क्या होता है? दोबारा। री प्लेट, रीप्लेट यानी दोबारा प्लेट। इसको हम याद करने वाले हैं इस रीप्लेट की से। एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझ लेते हैं। ओके, री प्लेट, रीप्लेट भर कर, भर कर लाओ, रीप्लेट भर कर लाओ, क्योंकि, क्योंकि हम बहुत भूखे हैं। ओके, यहाँ पर रीप्लेट इसका की भी आ गया और भर कर लाना यानी भर कर या भरा हुआ, यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। क्लियर हुआ? रिप्लीट, रिप्लीट का मतलब होता है भरा हुआ परिपूर्ण। ओके, इस सेकंड वर्ड के बाद जो हमारा जो थर्ड वर्ड है वो है इंजेन्युअस। इंजेन्युअस, ओके, इंजेन्युअस, हाँ इंजेनुअस, ऐसे ही याद करना इसको, ये रहा। ओके, इंजेनुअस, इसकी प्रोनाउंसिएशन यही है। निष्कपट, ईमानदार इसका मतलब है। और इस वर्ड को हम करने वाले हैं इंजन से, इंजन, ओके, इंजेनुअस को हम करने वाले इंजन से। इंजेनुअस का मतलब होता है निष्कपट, ईमानदार। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं। इंजन, इंजन बनाने वाले लोग, इंजन बनाने वाले लोग क्या होते हैं? ईमानदार होते हैं या निष्कपट होते हैं या बिल्कुल सरल होते हैं? निष्कपट, निष्कपट, निष्कपट होते हैं। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर इंजन इसकी की भी आ गई और निष्कपट यहाँ पर, निष्कपट था, निष्कपट यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। ओके, सेकंड थर्ड वर्ड के बाद जो हमारा फोर्थ वर्ड है वो है ड्विंडल। ड्विंडल, ड्विंडल इसका मतलब होता है कमजोर होना, कम होना। और इसकी जो की है वो है दो विन, दो विन, क्योंकि कहीं ना कहीं इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है ड्विंडल, दो विन, टू विन ऐसे आ रहा है, तो हम इसको याद करेंगे दो विन से। ओके, दो विन, दो विन करने के बाद, यानी दो बार जीतने के बाद, दो विन करने के बाद, करने के बाद अब वो, अब वो कमजोर हो गया है, कमजोर हो गया क्योंकि एक साथ उसने लगातार दो विन कर लिए हैं, अब वो कमजोर हो गया है। क्लियर हुआ यहाँ पे? अब दो विन, अब दो विन, यहाँ पर इसकी की भी आ गई और यहाँ पर कमजोर हो जाना, यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। क्लियर हुआ? तो ड्विंडल, ड्विंडल का मतलब होता है कमजोर होना। और जो इस वीडियो का जो लास्ट वर्ड है वो है कैप्शस, कैप्शस। क्लियर? इस, इस ये जो है वो कैप्शस, इसका जो मीनिंग है दूसरों, दूसरों के दोष खोजने वाला या खोजने वाली, कोई भी हो सकता है। आप अपनी जेंडर के अकॉर्डिंग यहाँ पे लगा सकते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेल के लिए लगेगा, वाली भी हो सकता है, वाला की जगह। क्लियर? कैप्शस, कैप्शस का मतलब होता है दूसरों के खो, दूसरों के दोष खोजने वाला। और हम इसको याद करने वाले हैं कैप। कैप का मतलब क्या होता है? टोपी। ओके, सास, कैप सास। एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझने वाले हैं, ये की कैसे यूज करने वाले हैं। कैप, कैप सास, कैप सास पहनकर, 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 यानी मतलब सास ने कैप पहन ली, पहनकर हमेशा, हमेशा दूसरों के, दूसरों के दोष खोजने वाली बन जाती है, दूसरों के दोष खोजने वाली बन जाती है। ओके, बहुत बढ़िया लिखा है यार यहाँ पे, कोई भी ऐसे मतलब एरर नहीं आया। ओके, कैप्शस, कैप्शस का मतलब होता है दूसरों के दोष खोजने वाला या खोजने वाली, और हमने इसको याद किया है कैप सास से। कैप सास यहाँ पे मीनिंग आ रहा है, यहाँ पे की आ रही है, कैप सास पहनकर हमेशा दूसरों की खोज, दूसरों के दोष खोजने वाली बन जाती है। क्लियर हुआ? एक बार जल्दी से पांचों वर्ड को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहला जो वर्ड हमने किया एब्सटेन। एब्सटेन का मतलब होता है दूर रहना, परहेज करना, और हमने इसको याद किया है अब ट्रेन से। और एग्जाम्पल के थ्रू कैसे समझाएं कि अब ट्रेन से दूर हो जाओ क्योंकि ये चलने वाली है। सेकंड जो वर्ड किया है वो रिप्लेट। रिप्लेट का मतलब होता है भरा हुआ, परिपूर्ण, और इसको हमने याद किया है रीप्लेट। रीप्लेट से यानी दोबारा प्लेट को भरकर ले गया क्योंकि हम बहुत भूखे हैं। अगला जो वर्ड हमने किया है वो इंजेन्युअस। इंजेन्युअस का मतलब होता है निष्कपट, ईमानदार, और हमने इस वर्ड को याद किया है इंजन से। और एग्जाम्पल के थ्रू हमने इसको कैसे याद किया, इंजन बनाने वाले लोग क्या होते हैं, निष्कपट, ईमानदार या कहूँ सरल होते हैं। और जो फोर्थ वर्ड हमने किया ड्विंडल। ड्विंडल का मीनिंग होता है कमजोर होना, कम होना। इसको हमने याद किया है दो विन। एग्जाम्पल के थ्रू हमने कैसे किया, दो विन, दो विन करने के बाद अब वो कमजोर हो गया है, उसकी पावर कम हो गई है, ऐसे कर सकते हैं आप। आगे यहाँ पे दोनों मीनिंग आ जाएंगे फिर। ओके, जो लास्ट वर्ड जो हमने किया है वो है कैप्शस। कैप्शस का मतलब होता है दूसरों के दोष खोजने वाला है, खोजने वाली, और इसको हमने याद किया है कैप सास से। कैप सास से एग्जाम्पल के थ्रू हमने कैसे किया, कैप सास पहनकर हमेशा दूसरों के क्या करती है, दोष खोजने वाली बन जाती है। क्लियर? I think आप लोगों को ये पांचों वर्ड अच्छे से याद हो गए होंगे, और याद हो गए हैं तो इस वीडियो पर क्या बनता है, एक लाइक बनता है, और चैनल में क्या बनता है, सब्सक्राइब बनता है। ओके, और इन दोनों को ही एक साथ आप कर सकते हैं, वो क्या कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं चैनल को भी और किसको, वीडियो को भी। क्लियर? इस वीडियो से रिलेटेड आपको अगर पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। किसका मिल जाएगा, टेलीग्राम का, टेलीग्राम का और साथ ही साथ फेसबुक का, इन दोनों का आपको लिंक मिल जाएगा। वहां पर आप जाके क्या कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं, और आपको वहां पर बहुत सारी पीडीएफ इससे मतलब आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वहां मिल जाएंगी। ओके, बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video.